हेलो डियर फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल gk prince Academy में आपका स्वागत है। और हम जो हमारी सीरीज है उसको आज हम कंटिन्यू करेंगे। इसमें railway ntpc के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जो डिस्कस कर रहे थे, जो कि आपके एनटीपीसी और group d और दिल्ली पुलिस के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ उनसे जुड़े फैक्ट और उनसे करंट न्यूज को भी देखेंगे, डिस्कस किया जाएगा। तो जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें ताकि और लोगों को भी बेनिफिट मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सातवां पार्ट है आज इसी ट्वेंटी ट्वेंटी इंडियन सीरीज का, जो कि इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और उसको डिटेल वाइज डिस्कशन किया गया है। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंगूर में पाया जाने वाला मुख्य कार्बनिक अम्ल है। आपको बताना है कि अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो इसमें आपका आंसर सही हो जाएगा टार्टरिक एसिड। टार्टरिक एसिड जो कि अंगूर में पाया जाता है, ये अम्ल होता है। तो आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा इस तरीके से। इससे कुछ रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं। अम्ल एक ऐसा यौगिक है जो जल में घुलकर H plus ion देता है, तो उसे अम्ल कहा जाएगा। और अम्ल का स्वाद खट्टा होता है। खाना पचाने में एच सी एल अम्ल का उपयोग किया जाता है, तो ये भी ध्यान में रखना है। ये क्वेश्चन ऐसे पूछ लेते हैं, खाना पचाने में कौन से अम्ल का इस्तेमाल होता है, तो एच सी एल अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है। अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है। आपको बताना है कि इसमें से नौटंकी जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है। तो इनमें आपका आंसर सही हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान में नौटंकी राज्य का लोक नृत्य है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो वास्तविक में नौटंकी उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है, जबकि बल्कि वो इसमें जो है ऑप्शन में उत्तर प्रदेश नहीं दिया था, तो ये राजस्थान में भी है, इसलिए राजस्थान ऑप्शन सही माना गया। उत्तर प्रदेश का कजरी, झूला, रासलीला, जैता आज लोक आदि लोक नृत्य हैं, जो कि ये भी यहाँ उत्तर प्रदेश में होते हैं। और राजस्थान में झूमर, गणगौर, फूंदी, पनिहारी, नेजा, घापाल आदि लोक नृत्य मनाए जाते हैं, तो ध्यान में रखना है। केरल का काली अट्टम, ओट्टम, पादयानी और थुलाल ये सारे हैं। और कर्नाटक में यक्षगान, कुनीता, करगा, लांबी लोक नृत्य हैं। मध्य प्रदेश में मालवा अंचल, मालवा अंचल में मटकी नृत्य, आड़ा खड़ा, रजवाड़ी नृत्य, राय नृत्य और बधाई नृत्य आज आते हैं। तो ये ध्यान में रखना है। ये सारे ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि केरल में कौन सा लोक नृत्य है, कर्नाटक में कौन सा है।
तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हमें घास का रंग हरा दिखाई देता है क्योंकि, आपको बताना है किस लिए ये हरा हरा रंग जो है वो दिखाई देता है। तो यह हरे रंग के प्रकाश को वापस हमारी आंखों पर परावर्तित करती है, यही ऑप्शन सही हो जाएगा इसका, ऑप्शन ए। ये जो कि इसीलिए हरा रंग दिखाई देता है क्योंकि हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों पर परावर्तित होता है, तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा। हमारे आँख जिस पर जिस रंग का अवशोषण कर लेते हैं वही दिखाई नहीं पड़ता है, जिस रंग को परावर्तित करता है वह दिखाई देता है प्रकाश में। तो आपको ध्यान में रखना है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये फिजिक्स से क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा कि टेबल टेनिस खेल किस देश का राष्ट्रीय खेल है। तो आपका टेबल टेनिस जो है ये आपका चीन का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा, ये मैंने पिछले वीडियो में भी बताया हुआ है और ये क्वेश्चन इस बार भी ये पूछा गया 2016 के एनटीपीसी में, तो ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, चीन, टेबल टेनिस। और इससे रिलेटेड कुछ हैं देश के हैं महत्वपूर्ण जो है खेल, राष्ट्रीय खेल जो कि देख लें। और ये पूछे हुए क्वेश्चन है सारे कि स्कॉटलैंड का ए भी फुटबॉल है, रग्बी फुटबॉल है, और बैडमिंटन का बैडमिंटन जो है वो मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है, जापान का राष्ट्रीय खेल जूडो है, और भूटान का राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी है, फ्रांस का राष्ट्रीय खेल फुटबॉल है, और इंडोनेशिया का बैडमिंटन है, ब्राज़ील का फुटबॉल है, और कनाडा का आइस हॉकी है, और भारत का हॉकी है, और यूएसए यानी कि अमेरिका का बेसबॉल है। तो यह ध्यान में रखना है। और ऑस्ट्रेलिया में क्रिकेट, इसका राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है, तो यह भी ध्यान में रखना। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं बारी बारी से, तो इसको ध्यान में रखना। इसको आप कहीं स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ये बार बार देखते रहेंगे तो ये याद भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार नहीं है। आपको बताना है इनमें से अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार कौन सा नहीं है, तो इनमें आपका आंसर डी सही हो जाएगा, पर निषेचन जो कि अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार नहीं होता, बाकी मुकुलन, बाइनरी फिजन और फिर विखंडन ये सारे होते हैं, तो इनमें आपका आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे वर्ष 2015 के लिए टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया था। यह 2016 में क्वेश्चन करंट न्यूज़ से रिलेटेड पूछा गया था। इसका आंसर उस टाइम था एंजेला मर्केल। एंजेला मर्केल को time person of the year चुना गया था 2015 के लिए। और इसमें देख लेते हैं कि करंट में तो time person of the year 2019 के लिए जलवायु परिवर्तन को लेकर आवाज़ उठाने वाली स्वीडन की 16 वर्षीय पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग को 11 दिसंबर को घोषित किया गया। तो आपको ध्यान में रखना, इससे क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकता है कि इस समय जो है time person of the year 2019 किस किसे चुना गया है। तो ग्रेटा थनबर्ग हैं जो कि पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, उनको 11 दिसंबर को घोषित किया गया है, आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि कुछ किस मुगल शासक ने ताजमहल बनवाया है। तो ये बहुत ही सरल क्वेश्चन आया था, तो इसका आंसर सही हो जाएगा शाहजहां। शाहजहां ने ताजमहल को बनवाया है।
और इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। शाहजहां काल को मुगल काल का वास्तुकला के लिए स्वर्ण काल माना जाता है और ताजमहल का निर्माण सोलह सौ बत्तीस तैंतीस से लेकर सोलह सौ तिरपन चौवन के बीच बनाया गया था। और ताजमहल जो है अपनी बीबी मुमताज़ महल की याद में बनवाया था। मुमताज़ महल का वास्तविक नाम अर्जुमंद बानो बेगम था और ताजमहल का मुख्य वास्तुकार जो था वो अहमद लाहौरी था, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसका मुख्य कारीगर उस्ताद ईसा खां थे, ये भी याद रखना है। और इसका निर्माण जो हुआ है वो आगरा में यमुना नदी के तट पर बना हुआ है ताजमहल, यह ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखना है कि पर्सी स्पेयर द्वारा आविष्कृत प्रथम व्यावसायिक रूप से उपलब्ध आधुनिक माइक्रोवेव ओवन को कहा जाता था, क्या कहा जाता है? तो इनमें आपका आंसर सही हो जाएगा राडा रेंज, राडा रेंज कहा जाता था, ऑप्शन ए। और इसे, इससे रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं, कुछ उपकरण है उनके आविष्कारक के नाम है तो देख लेते हैं। तो होवर क्राफ्ट उपकरण है जो उस, जिसका आविष्कार सर क्रिस्टोफर कॉकरेल ने किया था, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। मशीन गन का आविष्कार सर जेम्स पकल ने किया था। मानचित्र का आविष्कार सुमेरियनों ने किया था। और माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार एम ई हॉफ ने किया था। प्रकाश के वेग का आविष्कार सर्वप्रथम फिजियाऊ ने किया था। पैरासूट जीन पियरे क्लानचार्ड ने किया था। और माइक्रोस्कोप का जॉनसन, जेड जॉनसन ने किया था। बाइक का आविष्कार जी डैमलर ने किया था। माइक्रोफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था। प्रेशर कुकर का आविष्कार डेनिस पेनिन ने किया था। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं बारी बारी से, तो इसको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में हंड्रेड परसेंट प्राइमरी शिक्षा प्राप्त करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो पहला राज्य हो जाएगा केरल, ऑप्शन डी से हो जाएगा इसका, केरल राज्य। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार केरल की साक्षरता चौरानवे परसेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। एर्नाकुलम भारत का प्रथम साक्षर जिला है जो कि केरल का हाईकोर्ट है, ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ना चिपकने वाले बर्तन पर किसका लेप लगा होता है? तो ना चिपकने वाले बर्तन पर टेफ्लॉन का लेप लगाया जाता है, तो इस तरीके से इसका आंसर जो है वो सी सही हो जाएगा, सी पार्ट टेफ्लॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सही है? खरीफ फसलें सर्दियों की फसलें हैं, रबी फसलें मानसून की फसलें, गेहूं रबी की फसल है, सरसों खरीफ की फसल है। तो इसमें आपका आंसर सही हो जाएगा सी पार्ट, गेहूं जो है वो रबी की फसल होती है। आंसर इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, कौन सा सही है बताना है। अब इससे कुछ फैक्ट देख लेते हैं। ये खरीफ फसलें मई जून में बोई जाती हैं और सितंबर अक्टूबर में काट ली जाती हैं, तो ध्यान में रखो। खरीफ फसलें कौन सी हैं? चावल है, मक्का है, ज्वार है, बाजरा है, मूंगफली है, गन्ना है। ये पूछा जाता है इस तरीके से कौन सा खरीफ फसल होता है। और रबी की फसल जो है वो शीतकालीन फसल होती है, ये अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा मार्च और अप्रैल में काट ली जाती है। और रबी की फसल में सरसों, गेहूँ, जौ, चना, मटर आदि आते हैं, तो ध्यान में रखना है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ विश्व वन्य जीव कोष के प्रतीक में निम्नलिखित में से आ, कौन सा एक जानवर है प्रतीकों में? तो इनमें आपका आंसर हो जा, सही हो जाएगा पांडा। पांडा जो कि प्रतीक में सम्मिलित है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ विश्व वन्य जीव कोष में, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा पांडा। अगला क्वेश्चन है कि आप रुक्मणी देवी अरुंडेल के बारे में क्या जानते हो? तो रुक्मणी देवी अरुंडेल वो एक भारतीय ब्रह्म विद्यावादी नृत्यांगा और भरतनाट्यम की कोरियोग्राफर थी। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ये पूछा गया था क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में, तो याद रखना है इसको कि रुक्मणी देवी अरुंडेल एक ब्रह्म विद्यावादी नृत्यांगना और भरतनाट्यम की कोरियोग्राफर थी। अगला क्वेश्चन है कि शुद्ध पानी किस प्रकार का विद्युतीय चालक है? आपको बताना है कि शुद्ध पानी जो है आ, वो किस प्रकार का चालक औसत है या अच्छा है खराब है सुपर। तो शुद्ध पानी विद्युतीय चालक किस प्रकार का, तो खराब है, जो कि बहुत ही खराब होता है चालक में, चालकता में, या चालक होता है। तो इस तरीके से ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामानंद सागर की रामायण एक टीवी श्रृंखला उन्नीस सौ छियासी अट्ठासी में सीता की भूमिका किसने निभाई थी? आपको बताना है कि रामानंद सागर की जो रामायण टीवी पे दिखाई जाती हैं उनमें जो सीता का रोल था वो किसी ने निभाया था, उनका क्या नाम था, रियल नाम क्या था? तो रियल नाम उनका था दीपिका चिखलिया। ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसका। सीता का जो भूमिका निभाई थी उनका नाम दीपिका चिखलिया था। और देख लेते हैं कि राम की भूमिका जो निभाया था उसका नाम अरुण गोयल था, अरुण गोयल। और वाल्मीकि ने रामायण को लिखा है, तो ये आपको याद रखना है, ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि गर्मी और तापमान और उसके ऊर्जा और काम से संबंध से संबंधित भौतिकी की प्रशाखा को क्या कहा जाता है? आपको बताना कि जिसमें गर्मी, तापमान और ऊर्जा काम से संबंधित भौतिकी की प्रशाखा को क्या कहते हैं, तो वो उसे कहते हैं ऊष्मा प्रवैगिकी, यानी कि थर्मोडायनेमिक्स। तो इस तरीके से इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ऊष्मा प्रवैगिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सल्फर ने अपना नाम किस भाषा से लिया है? तो सल्फर ने अपना नाम जो है वो लैटिन भाषा से लिया है, इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा इसमें, लैटिन भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारहवां है कि दुनिया में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दुनिया में दूसरी सबसे ऊंची चोटी पूछा गया है ये प्रीवियस ईयर में, कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा के टू। के टू जो है वो दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, तो इसलिए ऑप्शन सी सही हो जाएगा। इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। के टू जो है उसकी ऊंचाई 8611 मीटर है और के टू ऊंचाई भारत की भी सबसे ऊंची चोटी है, तो याद रखना ये महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत की भी सबसे ऊंची चोटी के टू। अब विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट है जिसकी लंबाई 8848 मीटर है, तो ये आपको याद रखना है। दूसरी पूछा गया था और सबसे पहली जो है वो माउंट एवरेस्ट है। अनाईमुदी जो कि भारत में केरल राज्य में स्थित है, यह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, इसको भी याद रखना है। माउंट आबू अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर है जो कि राजस्थान में स्थित है।
तो ये भी ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शून्य उत्सर्जन वाहन का मतलब क्या, आपको बताना शून्य उत्सर्जन वाहन का मतलब क्या होता है। तो वो शून्य उत्सर्जन वाहन किसे कहते हैं? तो वो जो शक्ति के स्रोत के जरिए पिछली पाइप से कोई प्रदूषक उत्सर्जित नहीं करता है उसे शून्य उत्सर्जन वाहन कहते हैं। तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, या बल्कि लास्ट क्वेश्चन है इस पार्ट का, कि बेनजीर भुट्टो कौन थी? तो बेनजीर भुट्टो जो थी वो पाकिस्तान की ग्यारहवीं प्रधानमंत्री थी। ये आपको याद रखना है इस तरीके से कि ऑप्शन ए सही हो जाएगा, पाकिस्तान की ग्यारहवीं प्रधानमंत्री, और ये जुल्फिकार भुट्टो की बेटी थी, तो आपको ध्यान में रखना है। इस तरीके से ये रहा ओवरऑल आज का मेरा सेशन, जो कि टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन थे और उसके बारे में डिस्कस किया गया। तो चैनल अगर अच्छा लगा हो वीडियो को तो लाइक करें, सब्सक्राइब भी करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों में। और हम मिलते हैं अगला पार्ट लेकर अगले दिन, तब तक के लिए नमस्कार।